देश में जब से ये लोग सत्ता में आये हैं, प्रसाइजली मैं कहूं, 72,747 सरकारी स्कूल इनके राज में बंद कराए गए हैं। जहाँ जहाँ ये सरकारी स्कूल बंद कर रहे हैं, वहाँ वहाँ प्राइवेट स्कूल खुल रहे हैं। और वो प्राइवेट स्कूल ही नहीं के नेतना हों के यहीं लोग प्राइवेट स्कूल खुलवा रहे हैं वापे 11,749 यह भी यही रिपोर्ट करें यह यूड़ाइस की जिसको सारे एकवारों नहीं विचा पाऊगा 11,749 करीब 12,000 प्राइवेट स्कूल खुले हैं और 32,000 स्कूल बंदू 2015 के बाद से हमने 700 नई स्कूल बिल्डिंग बनवाई है सुनने को अरहा है कि भरते जिंता परती ने अब शराब का मुद्दा छोड़के स्कूल में ब्रिश्काचार का एक नया जुम्ला उठाना शुरू किया है इन्होंने पहले शराब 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 चिलाते रहे यह लोग उसके पहले गर आपको याद होगा पहले बोलते रहे जी पार्टी में चंदा लिया आए गरवड कर रखी है फिर बोले कि CM के ऑफिस में गरवड हुई है इन्होंने CM के ऑफिस में CBI रेड की फिर मेरे घर पे CBI की रेड की इन्होंने चार साल पहले फिर धीरे धीरे करके इन्होंने 40 MLA के खिलाफ फर्जी F.I.R. इसकर आते रहे हर एक में कुछ नी निकला फिर मेरे घर अब इन्होंने शराब का तथा कतित घोटाला फर्जी F.I.R. उन सब की नोटंगी की पिरेड की वहां भी कुछ नी निकला अब इनको समझने आगया कि वहां से तो कुछ नी निकला अब इन्होंने कल से एक नई कहाणी रचने शुरू किया है किसा इसकूल बनाने में घोटाला हो गया स्कूल बनाने के लिए गरवड़ी की गई है स्कूल बनाने में मैं इनकी चाल समझता हूँ और आज आपके सामने में यह रखना चाहता हूँ जीस तरह से इननोंने मेरी घर पर ड़ियि अभी तक 10 DJ नमें इने बताए बिल पाटकी क्या निकला मेरे घर से मेरे घर से यही निकला होगा कुछ स्कूलों के नक्षे कुछ स्कूलों के कागज कुछ बच्चों के कागज जितने भी यह अरोप लगा रहे हैं सारे जोटे हैं और मैं स्कूल के बारे में भी कहता हूँ कि जितनी यह बक्वास कर रहे हैं सब जोटे सारा देश जानता है, सारी दुनिया जानती है कि दिल्ली में शांदार स्कूल बने हैं दिल्ली में हम सब गर्व के साथ कहते हैं कि दिल्ली के स्कूल, दिल्ली के सरकारी स्कूल इतने शांदार हैं जितने बहुत सारे प्राइवेट स्कूल भी नहीं होते हैं आज इनकी तारीफ दुनिया भर में हो रही है अब इनकी साजिस है कि किसी तरह से दिल्ली के सरकारी स्कूलों को बंद किया जाए इनको ये हजम नहीं हो रहा कि दिल्ली के सरकारी स्कूल बहुत शांदार चल रहा है शांदार बन गए और शांदार चल रहा है ये अनपढ़ गवार लोगों की पार्टी है और ये पूरे देश को अनपढ़ गवार रखना चाहती है इनको बिल्कुल प्राब्लम हो रही है इस बात से कि कैसे हो सकता है कि हर एक बच्चे के लिए अच्छा सरकारी स्कूल बन जाए अच्छे इनकी जहाँ-जहां सरकारे इनोंने और सारे राज्यों में अपने में सरकारी स्कूल बंढ़ किये पिछले 5-6 साल में जब से लोग साथ साल से हैं सखार मैं रखUNGगा उसका डेटा आपके पास में लेकिन मैं बात बहुत गंभीड़ता से कहना चाहा थाएं कि इनका इस्कूलों के करफशन वर्यप्षम में इंट्रेष्ट नहीं है कि इसकूलों के और इन सब के करफशन में इंट्रेस्ट होता तो मैं कई बारा कर लो जाच लेकिन इसकी भी जाच करो कि पूरे देश में सरकारी स्कूल जब से आप सत्ता में आये हो क्यों बंद हो रहे हैं आज 2014 से इनकी सरकार है देश में 2014 से लगातार इन्होंने देश भर में सरकारी स्कूल बंद कियें और ये कहके बंद कियें जी सरकारी स्कूल नहीं चल सकते प्राइवेट स्कूल खोलने पड़ेंगे सरकारी स्कूल का मॉडल फेल हो गया प्राइवेट स्कूल का मॉडल चलाएंगे दूसरी तरफ दिल्ली ने एक मॉडल दिया है कि सरकारी स्कूल ना सिर्फ ठीक हो सकते हैं बलकि बहुत अच्छे चल सकते हैं और बच्चों का शांदार भविश्य दे सकते हैं लेकिन दिल्ली ने एक confidence दिया पूरे देश को पूरी दुनिया को कि सरकारी स्कूल शानदार बन सकते हैं शानदार चल सकते हैं बच्चों का अच्छा भवश्य बना सकते हैं अब जो इनकी ये नई नोटन की शुरू हुई है कि सरकारी स्कूल में ब्रश्टाचार हुआ है ये मुख्ध है मुझे डर है कि ये सरकारी स्कूल दिल्ली के भी बंद करवाना चाहते हैं कि इनको इस बास से डर लग रहा है कि अगर देश को ये बात समझ में आ गई कि सरकारी स्कूल चल सकते हैं तो इनका ये जो मॉडल है कि सरकारी स्कूल बंद करो और प्राइवेट स्कूल खुलवाओ इस पर क्वेश्टन उठने लगेंगे इसलिए जान बूच के चाहते हैं कि अब दिल्ली के सरकारी स्कूल बंद हो जाए जब से 2014 से ये भारती जनता पार्टी सरकार में है केंद्र की और ये मैं बहुत authentic data आपके सामने रख रहा हूँ Udice इनी की website है जिस पर एजुकेशन का इसकूलों का data रखते है उसको उठाके देख लीजिए 2015 से 2021 तक इन्होंने 72,000 से जादा सरकारी स्कूल बंद करवाए पूरे देश में जब से ये लोग सत्ता में आए हैं precisely मैं कहूं 72,747 सरकारी स्कूल इनके राज में बंद कराए गए हैं ये चाहते हैं कि पुरा का पुरा देश प्राइवेट स्कूलों पर डिपेंड हो जाए और प्राइवेट स्कूल जिसको केवल और केवल 20% बच्चे एफोर्ड कर सकते हैं 80% बच्चे एकदम बरबाद हो जाए प्रसाइजली ये सारा मीडिया रिपोर्ट से ही अपने पास से नहीं कह रहा है आप लोगों ने मीडिया ने खूब दिखाया इनकी वेबसाइट को इनके इनकी वेबसाइट से निकले और डेटा को केवल सेप्टेंबर 2018 से सेप्टेंबर 2019 के बीच एक साल में इन्होंने पूरे मिशन मोड में काम करते हुए दौि पूरे दौर में इन्होंने 42,747 स्कूल भूरे अर प्राइवरीट इस जराल भूरा कने लिए जहां जहां ये सरकारी स्कूल बंक कर रहे हैं वहाँ-वाँ प्राइावरेसगोल खुल रहे हैं और वो प्राइवेट स्कुल नहीं के नेताओं के हैं यहीं लोग प्राइवेट जोड़ु खुल वारे हुआपे 11,749 यह भी यही रिपोर्ट करे रहे है यूड़ाइस की जिसको सारे अख्मारों पछापा हुआ है 11,749 करीब 12,000 प्राइवेट स्कूल खुले हैं और 32,000 स्कूल बंद हुए हैं ये इनका स्कूल मॉडल है मैं आज आपके सामने कहना चाहता हूँ कि मैं अरविंद केजरिवाल जी के शिक्षा मंतरी के रूप में बहुत गर्व से काम करता हूँ और मुझे बहुत गर्व है इस बात पे कि दिल्ली में 2015 से पहले के स्कूल नहीं होते थे टैंट के स्कूल होते थे चिडिया घर बोलते थे उनको तीन टपर वाले स्कूल होते थे खड़े वाला स्कूल बोलते थे 2015 के बाद से हमने 700 नई स्कूल बिल्डिंग बनवाई है वो प्राइड स्कूल हों से भी बहबर स्कूल बिल्डिंग बनवाई है बहुत गर्व है इस बात पहले जो इनका सरकारी स्कूल बनाने का मॉडल था वो लगा हुआ प्लास्टर लगा दो उसके उपर कोई पिली सी कोई खड़िया उससे कलई लगा दो रोता हुआ इसकूल बनाओ देखते ही लगेगी सरकारी स्कूल है हमने दिल्ली में कहा कि देखते ही लगना चाहिए कि शांदार सरकारी स्कूल है इस बात में बहुत गर्व है हमेश बात पे गर्व है कि हमने जो स्कूल बनवाए वो बड़े-बड़े प्राइवेट स्कूलों को टक्कर दे रह हमने वह प्लास्टर वाले कमरे नी बनवाई जिन से प्लास्टर लटकता रहता है हम ऐसे कमरे बनवाई कि जहां आज दिल्ली का कोई भी गरीब से गरीब आदमी का बच्चा अमीर आजमी का बच्चा भी पढ़ने जाए तो उसको गर्व हो सके कि में अच्छे स्कूल में यह देश के बच्चे हैं हमारे बच्चे हैं सरकार के बच्चे हैं सरकार की जिम्मेदारी है कि अपने बच्चों की पढ़ाई पर खर्च करें आपकी तरह से नहीं है कि अपनी जिम्मेदारी से भागो सरकारी स्कूल बंद कराओ और प्राइवेट स्कूल खोलने का मिशन कोड़ चला के रखो जब सरकारी स्कूल खुलेंगे और सरकारी स्कूल प्राइवेट स्कूलों से बहतर दिखेंगे वहां पर पढ़ाई अच्छी होगी तभी देश आगे बढ़ेगा नहीं तो यह 10% 20% बच्चों को केवल प्राइवेट स्कूलों के सारे छोड़के और सरका अभी अपते बर दस दिन पहले कराई है एक और रेंड करा लो इस बीच में दस दिन में हो सकता है चार और स्कूलों की बच्चों की कॉपिया मिल जाएंगी मेरे घर पे किताबे मिल जाएंगी यह एडवा होगा लेकिन करा लो आपकी मर्जी है मैं पिछली उससे रीडर आ आपकी अभी क्या डरूंगा लेकिन नई CBAE RAID कराने से पहले जरा ये भी बताएं ये लोग कि जब आप कहते थे पार्टी में चंदा गड़बड है 6-7 साल पहले उस पे भी बड़ी रेड कराई थी उस पे भी बड़े थाने में चलवाई थे उसका बताओ उसका क्या हो आ मेरे घर पे चार साल पहले CBAE RAID कराई बोले जी फेस्बुक को विज्यापन दे दिया बिना टेंडर के अरे फेस्बुक तो एक ही कंपनी है उसको ही जाएगा बोले जी यही गड़बड है उसके बाद CBAE RAID कराई क्या निकला कुछ नहीं निकला लिखके देना पड़ा ज जाएगा थोड़ा सा थोड़ा सा शान्त हो जाया का मनी स्कूल की बास सोचों के बीच में तो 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 जाता हूं बच्चों की बीच में जाता हूं अच्छा लगता है हम वो करते रहेंगे आपको जो आता है वो कर लो मैं अभी वह नजफफगड से आ रहा हूं नजफगड में एक बहुत शान्तार स्रकारी स्कूल जो देश में अपने अपमे युनिक है पूरे देश में आपको ऐसा वान देखने को नहीं कर दो कर दो कमें